गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है ट्वेंटी फोर्थ जुलाई और हम लोग देखने वाले कुछ vocabularies from the Hindu editorial और साथ ही साथ देखेंगे स्पॉटिंग एरर्स के क्वेश्चंस जो कि सीजीएल 2023 में आए हुए हैं। मैं लिख देता हूँ 2023, ठीक है, क्लियर है। और आज की जो एडिटोरियल है जहाँ से मैंने वोकैब ली है वो है शफलिंग द डेक। अभी शफलिंग का मतलब होता है अदल बदल करना, अदल बदल करना, समझते हो ना, ताश की गड्डी होती है उसको जो चेंज करते हैं ना कार्ड को, उसे बोलते हैं शफलिंग। और डेक का मतलब आप जानते हो कार्ड्स के लिए बोला गया है यहाँ पे, ठीक है, शफल करना, अदल बदल की बात वही करना। ये कल जो अभी कल बजट अब पेश किया गया उसके ऊपर लिखा हुआ पूरा एडिटोरियल है। और हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है सीतारमण जी, उन्होंने क्या किया, पे, बजट पेश किया हुआ, तो इसके ऊपर जितनी भी यहाँ पे जो एडिटोरियल लिखा गया, जो जो बातें कही हैं वो यहाँ पे एक्सप्लेन की हुई हैं। फिलहाल मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको ताकि आप समझ पाएँ कि ये पॉइंट क्या है, किसके ऊपर इसमें बोला गया है, ठीक है। उसके बाद जैसे कि डिस्टिंक्ट है, एंगेस्ट रिडन है, तो ये जो बुक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो वो मैंने इधर लिख रखी है। क्लियर, तो देख लेते हैं। The budget sought to be, ये सेकंड फॉर्म है, सीक की सेकंड फॉर्म होती है, आप ध्यान रखना, ठीक है। और थर्ड फॉर्म भी यही होती है, the budget sought to be, और इसका मतलब होता है ढूंढना, मांगना, चाहना। The budget sought to be many things, budget बहुत सारी चीज़ों को चाहता है। टू पीपल, लोग, टू मैनी पीपल, बहुत सारे लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें चाहता है बजट, ठीक है। लेकिन फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो बर्डन है सरकार के ऊपर, जो दबाव है सरकार के ऊपर पैसे का, कर्ज का, ठीक है, रिमेन्ड इन फोकस, तो वो हमेशा फोकस में रहता है। चीज़ें चाहती है सरकार कि हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें दें, लेकिन जो सरकार का खर्चा है तो वो भी ध्यान में रखती है सरकार, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग क्या बनता है, बजट बनता है। तो यहाँ तक तो एकदम क्लियर हो गया होगा। एक सेंटेंस में आपको बता देता हूँ एक्सप्लेन करके, फिर आप ना बहुत आसानी से समझ पाओगे। Finance minister Nirmala Sitharaman first budget of the BJP led NDA government third consecutive term in power is a distinct attempt to tell India's voter, इतना रहने दो, ठीक है। इंडिया जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण का first budget of BJP led, यानी कि बीजेपी के द्वारा जो सरकार बनी हुई है, ठीक है, और एनडीए के द्वारा जो गठबंधन जो होता है बीजेपी के किसी पार्टी के साथ, उसे एनडीए बोलते हैं। तो एनडीए गवर्नमेंट थर्ड कॉन्जिक्यूटिव, ये तीसरी टर्म है, ठीक है, तीसरी बार उन्होंने क्या कहते हैं, सरकार बनाई है, ठीक है। In power is a distinct, distinct मतलब अलग होना, विशेष होना, अटेम्प्ट बिल्कुल विशेष कोशिश की गई है, टेल टू टेल बताने के इंडिया के वोटर के लिए कि इट हैज़ हर्ड, सुना जा चुका है, ठीक है, एंगस्ट रिडन कि जो परेशानी है, फिल विद एंग्जाइटी से लोग भरे हुए हैं, परेशान हैं, ठीक है। Message from the country's unemployment, कि जो वोटर कह रहा है कि पूरा देश जो है अनएम्प्लॉयमेंट से परेशान है, ठीक है, और स्पेशली यूथ है, लाउड एंड क्लियर, ये एकदम क्लियर कट है, ये चीज़ दिख रही है, बजट से भी और वैसे भी क्लियर कट है, ठीक है। तो समझ में आया सेंटेंस क्या था। अब मैं फ़िलहाल तो मैं वोकैब देख लेता हूँ क्योंकि वोकैब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, और इसकी पीडीएफ अगर चाहिए तो वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी जिसका लिंक मैंने प्रोवाइड करा दिया है। हाँ, मैं मानता हूँ वीडियो अभी रेगुलर नहीं मिल पा रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम है मेरे साथ, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ कि जैसे टाइम मिले मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा पाऊँ, सब कुछ बैलेंस हो जाएगा, फिर मैं आपको रेगुलर वे में वीडियो प्रोवाइड करा पाऊँगा, आपकी प्रैक्टिस करा पाऊँगा अच्छे से, ठीक है। तो अभी भाई सफ़र कर रहा हूँ मनी प्रॉब्लम से, तो जैसे ही बैलेंस होता है तो मैं चीज़ें सेटअप लगा पाऊँगा। पहली बात है, पहला वर्ड ये है कि डिस्टिंक्ट विशिष्ट होता है, न्यारा होता है, clearly and sharp sharply defined to mind, यानी कि माइंड के लिए पता चल जाए, एकदम क्लियर है, स्पष्ट है, तो उसे बोलते हैं डिस्टिंक्ट। एंगिस्ट रिडन का मतलब फिल विद डीप एंजाइटी, जिसके अंदर परेशानी हो, दुख भरा हो, चिंता भरी हो, वो एंगस्ट रिडन कहलाती है वो, ठीक है। पल्पेबल स्पष्ट होता है, महसूस करना, जैसे clearly revealed to the mind and sense to the judgement, और सेंस के लिए पता चल जाए, महसूस कर लें, वो पल्पेबल होता है। रिड्रेस का मतलब इम्प्रूव करने से, सुधारने से, उपाय करना, act of correcting an error. Caveat का मतलब चेतावनी है, ठीक है, विरोध है, और warning against certain acts. Clear. अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे मोटिवेशन मिलता है और काम करने भी मज़ा आता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कर दें ताकि मैं रेगुलर वे में मुझे लगे हाँ मैं काम कर पाऊँगा। लीवरेजेस का मतलब लाभ उठाना, फ़ायदा उठाना, स्ट्रेटजिक एडवांटेज जिसको बोलते हैं। क्यूवर का मतलब हिलना, कांपना, एक्ट ऑफ वाइब्रेटिंग। एजिस का मतलब रक्षा करना, रक्षण जिसको कह सकते हैं, या काइंडली एंडोर्समेंट एंड गाइडेंस, किसी को मतलब एंडोर्समेंट करना, सपोर्ट करना, ठीक है, ताकि कुछ हो ना जाए उसके। क्वेल का मतलब दबाना, शांत करना, सप्रेस और क्रश कम्प्लीटली हम बोल सकते हैं। होल हार्टेडली पूरे दिल से होता है, पूरे मन से होता है, विदाउट रिजर्व, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। इग्रेशियस बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ज़बरदस्त, अत्यंत बुरा, कॉन्स्पिशियसली बैड या रिप्रीहेंसिबल, ठीक है, ये भी वर्ड रिपीटेड है तो इंपॉर्टेंट हो गया। अब मैं बता देता हूँ इग्रेजियस, ठीक है, एजिस है, ठीक है, कोयल भी है, कैविएट है और रीड्रेस, ये जो वर्ड आए हुए हैं वो मैं बता देता हूँ बहुत ज़्यादा, और पल्पेबल, ये तो मैंने खूब देखे हैं वर्ड, ये पेपर में खूब आए हुए हैं, तो आप देख लें इसे, ठीक है। और यहाँ पे ग्यारह वर्ड मैंने लिखे हुए हैं, ठीक है, तो ग्यारह में से अगर नौ से और आठ के बीच में आपको पता है तो बेटर है, ठीक है, और काम चल जाएगा, वरना आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। अब देख लेते हैं स्पॉटिंग एरर, सी जी एल दो हज़ार तेईस में आया। बहुत से लोग कमेंट करते हैं सर ये इतना सरल तो पूछा नहीं जाता है, तो मैं कह रहा हूँ कठिन भी बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, ठीक है। सी डी एस के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे इसमें, सी जी एल है ये, परेशान मत होइए, सारे तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ये माइंडसेट हटा दो कि बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लियर है ना। तो Sajni had interfere in this matter, ठीक है, तो बहुत ही आसान है। हैड के साथ तो बी थ्री आती है तो डी लगना चाहिए, तो यानी फर्स्ट पार्ट में क्या है आपका एरर है, तो ये एरर फॉलो हो गया, हमें तो एरर ही फाइंड करना है। दूसरा है ये देखिए, माई मदर सेड, पास्ट में है, डेड मैन बिल, तो यहाँ पे बूढ़ा होना चाहिए, ये भी बात क्लियर है, क्लियर। तो बिल वाला केस ये वाला है, तो फर्स्ट पार्ट में ही एरर हो गया। तो डिफ़िकल्ट नहीं होती, कभी कोई चीज़ डिफ़िकल्ट आ जाती है ना, बाकी नॉर्मल चलता है। मिस्टर कुमार, ठीक है, और अब देखिए इन्होंने बोला है the cashier, mister Kumar cashier है, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो अब सिंगुलर आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे काट के एज लिख सकते हैं, ठीक है। तो समझ में आया, क्योंकि मिस्टर कुमार राम कुमार के बारे में बात की गई है, तो हमें ये देखना है, ये है आपका एरर फुल, यानी सेकंड पार्ट आपका एरर फुल हो जाएगा और यही हमारा क्या है, एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंट्रोगेटिव है, और आपका ये तो प्रेजेंट में सेंटेंस देखना है, ये बात ध्यान रखनी है। I am sorry my physics class will start at one P M. देखो जब भी कोई सेंटेंस दे रखा होता है और उसमें रेगुलरिटी की बात करते हैं तो उसे प्रेजेंट में रखते हैं, ना कि फ्यूचर में, ठीक है। तो बिल कट जाएगा, यहाँ से बिल कहीं दिखाई दे रहा है आपको, इसमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, यानी कि एरर जो है सेकंड पार्ट में है। क्लियर है, समझ में आ गया, तो बहुत आसान है। अप्रोच आपका एकदम क्लियर होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए ताकि कंफ्यूज ना हो पाए। दूसरा है सेलेस्टियल बॉडी, मतलब जो ऊपर स्पेस में होती है उसकी बात हो रही है। एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो देखो ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, सिंगुलर है तो वो भी सिंगुलर, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे ए लिखा हुआ है तब भी ए, ठीक है। A naturally occurring physical class, physical thing, कि नेचुरली मतलब प्राकृतिक रूप से अकरिंग मतलब होती है, फिजिकल थिंग है ये। एसोसिएशन ये ग्रुप है, और कॉन्फ़िगरेशन इनका प्रक्रिया है एक तरीके से क्या काम करने का ढंग। और हैपेंस, ठीक है, प्रेजेंट में दे रखा है sentence in the visible universe, तो इसमें कोई एरर नो, इसमें तो कोई एरर ही नहीं है, क्योंकि हमारा यहाँ पे मैंने देखा सिंगुलर है, देखो, ठीक है, कोई एरर नहीं है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप जब भी एरर करें तो सबसे पहले तो आपको देखना है टेंस से रिलेटेड एरर, फिर देखना है आपको नाउन से रिलेटेड एरर, फिर देखना है आपको एडजेक्टिव से रिलेटेड एरर। ये बहुत ट्रिक बता रहा हूँ आपको। एडवर्ब तो छोड़ो, एडवर्ब की बढ़ाओ। फिर कंडीशनल टेंस, टेंस का मतलब ये कंडीशनल इसी के साथ देख लेना, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ, वो दिख भी जाएगा आपको, ठीक है। तो टेंस से रिलेटेड है, मैं अलग नहीं मानता उसे। और फिर आ जाओ एक टैग, ठीक है, और क्या हो जाएगा, और बस इतना ही काफ़ी है। बाकी तो आएंगे तो जैसे रिडंडेंसी यानी कि एग्जैजरेशन वाला आ जाता है, कंफ्यूजिंग पेयर वाले आते हैं, ठीक है, तो वो हो सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मेजर पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ये तीन चार पॉइंट हैं, वो आपको बार-बार देखने हैं। हाँ, कभी-कभी फाइव नंबर प्रपोजिशन देख सकते हैं आप, ठीक है, तो ये आपका नज़रिया होना चाहिए। तो पहले नंबर पे क्या रखोगे, टेंस, दूसरे पर नाउन, तीसरे पर एडजेक्टिव, फिर टैग, फिर आपका प्रपोजिशन। और टेंस के अंदर ही क्या है, कंडीशनल टेंस है, अलग नहीं लेना है, वो दिख भी जाएगा। क्लियर है ना। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो अप्रोच है इसको आप, आपने फॉलो किया, ठीक है, तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होने वाला, बहुत जल्दी हिट कर पाओगे। और ये मत सोचिए बहुत हमेशा कठिन पेपर आता है, बहुत कठिन क्वेश्चन बनते हैं, ऐसा नहीं है। माना पेपर सीजीएल का टफ रहेगा, ठीक है, लेकिन बैलेंस रहता है ताकि चीज़ें बच्चे कर पाएँ। ऐसा नहीं है कि बहुत टफ बना देंगे तो कर भी नहीं पाएंगे, कट ऑफ भी तो फिर कम जाएगी, बात तो वही है, ठीक है। तो तैयारी आप एकदम क्लियर कट रखिए, तैयारी सही से रखिए। अगर आप कहें तो मैं grammar की क्लास शुरू कर दूंगा लेना, ठीक है, जैसी मेरे पास व्यवस्था हो जाती है सारी चीज़ें, फिर मैं क्लास लूँगा, ऑनलाइन लूँगा, फिर आपको सारी चीज़ें बताऊँगा जो जो पेपर में पूछी जाती है, इसका अप्रोच क्या है, नज़रिया क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर ही देना, ठीक है। और बाकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाबा, take care, have a good day.